Forward. Stop.
Arduino Nano BLE thirty three Sense में मशीन लर्निंग का एक मॉडल बनाते हैं।
Forward. Stop.
इसमें आर्डुइनो कुछ वर्ड्स को रिकग्नाइज करके कोई एक्शन ट्रिगर करेगा।
Forward.
जैसे यहाँ स्टॉप कहने पर रेड एलईडी जल जाती है और फॉरवर्ड कहने पर ग्रीन एलईडी।
Stop. Stop.
इस किस्म के मशीन लर्निंग मॉडल को keyword spotting machine learning model कहते हैं। ये मॉडल कॉन्स्टेंटली एक ऑडियो स्ट्रीम को मॉनिटर करता रहता है और जब कोई स्पेसिफिक वर्ड्स या फ्रेजेस जिस पर कि मॉडल को ट्रेन किया गया है वो सुनने में आते हैं तो कोई एक्शन जो है वो ट्रिगर हो जाता है। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे आईफोन में हे सीरी जो वर्ड्स हैं वो आईफोन के वेकअप वर्ड्स हैं।
Hey Siri.
इनको सुनते ही आईफोन जो है वो रेडी हो जाता है फर्दर इंस्ट्रक्शंस के लिए। तो सबसे पहले हम keyword spotting machine learning model कैसे बनाते हैं, इस प्रोसेस का एक ओवरव्यू लेते हैं। इस प्रोसेस का फर्स्ट स्टेप है डेटा कलेक्शन। इसमें हम जो हमारे डिज़ायर्ड कीवर्ड्स हैं उनको रिकॉर्ड करके अपलोड करते हैं। फिर नेक्स्ट स्टेप में ये जो ऑडियो डेटा है इसकी एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन जनरेट होती है जिसको स्पेक्ट्रोग्राम कहते हैं। ये विजुअल रिप्रेजेंटेशन इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो हमारा मशीन लर्निंग मॉडल है वो एनालॉग ऑडियो डेटा को नहीं समझ पाता, केवल उसका जो विजुअल रिप्रेजेंटेशन है वो उसको ही समझ पाता है। जैसे ये एक स्पेक्ट्रोग्राम है, अभी मैंने आपको मशीन लर्निंग मॉडल दिखाया उसका, यानी कि फॉरवर्ड, स्टॉप और साइलेंस, इन तीन का विजुअल रिप्रेजेंटेशन ये स्पेक्ट्रोग्राम दिखाता है। फिर हम मॉडल को ट्रेन करते हैं जिसमें कि हम कोई न्यूरल नेटवर्क यूज़ करते हैं जो कि स्पेसिफिकली ऑडियो क्लासिफिकेशन के लिए बने हैं। स्टेप फोर है मॉडल इवैल्यूएशन। इसमें जब हमारा मॉडल ट्रेन हो जाता है तब हम उसको टेस्ट करते हैं और अगर उसकी एक्यूरेसी कम होती है तब हम मॉडल को रिफाइन करते हैं, यानी कि या तो हम मॉडल को और डेटा देते हैं ट्रेन होने के लिए, या जो Training ईपॉक्स है उनको बढ़ा देते हैं, या किसी और तरीके से मॉडल को ट्वीक कर देते हैं। नेक्स्ट स्टेप है मॉडल डिप्लॉयमेंट का, जहाँ पर कि हम वो कोड जनरेट करते हैं जो कि इस मशीन लर्निंग मॉडल को हमारे स्पेसिफिक डिवाइस पे चला देता है। जैसे इस केस में हम आर्डुइनो के लिए मॉडल डेवलप कर रहे हैं तो हम एक आर्डुइनो का स्केच जो है वो जनरेट करेंगे और उसको डिवाइस पे अपलोड करेंगे। और फिर फाइनल स्टेप है रियल टाइम इन्फ्रेंस, यानी कि जो हमारा डिवाइस है जब उस पर ये मॉडल अपलोड हो गया है तो वो कॉन्स्टेंटली जो इनकमिंग ऑडियो स्ट्रीम है उसको मॉनिटर करता रहता है और जब भी वो ये कीवर्ड्स डिटेक्ट करता है जिस पे कि उसको ट्रेन किया गया है तब कोई एक्शन जो है वो ट्रिगर हो जाता है। जैसे इस केस में फॉरवर्ड सुन के ग्रीन एलईडी का जलना और स्टॉप सुन के रेड एलईडी का जलना।
Forward. Stop.
ये Keyword Spotting Model हम Edge Impulse नाम के प्लेटफॉर्म पर जनरेट करेंगे। फर्स्ट स्टेप में हम जो हमारे कीवर्ड्स हैं फॉरवर्ड, स्टॉप और साइलेंस, इनको रिकॉर्ड करके अपलोड करेंगे। उसके बाद हम इन कीवर्ड्स की एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन जनरेट करेंगे, जिसके बेसिस पे हमारा जो Keyword Spotting का ML Model है वो जनरेट होगा। फिर हम इस मॉडल को टेस्ट करेंगे जानने के लिए कि हमारा मॉडल कितना एक्यूरेट है। फिर हम Edge Impulse platform में इस मॉडल का एक आर्डुइनो स्केच जो है वो जनरेट करेंगे और स्केच जनरेट करने के बाद हम Arduino IDE use करते हुए इस स्केच को अपने डिवाइस पे अपलोड करेंगे और फिर वहाँ पर इसको यूज़ करके देखेंगे। Edge Impulse dot com website में आप एज बेस्ड कंप्यूटिंग के मशीन लर्निंग मॉडल्स बना सकते हो। एज बेस्ड कंप्यूटिंग क्या होती है ये मैंने अपने एक और वीडियो में समझाया है। तो Edge Impulse dot com website पर आकर आपको एक फ्री यूज़र अकाउंट बनाना है। अकाउंट रजिस्टर करने के बाद आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको एक नया प्रोजेक्ट शुरू करना है और आप इसका कोई भी नाम दे सकते हो। एक हम नया मशीन लर्निंग मॉडल बनाते हैं जिसमें let's say हम मॉडल को ट्रेन करेंगे दो कीवर्ड्स रिकग्नाइज करने के लिए, गो एंड स्टॉप। तो अब हमारा ये नया प्रोजेक्ट तैयार है for us to upload the data. Data upload करने के लिए हम यहाँ डिवाइसेस पे जाएंगे। हमें यहाँ वो डिवाइस कनेक्ट करना है जिस डिवाइस पे हम अपना डेटा रिकॉर्ड करके अपलोड करेंगे। तो मैं यहाँ कह रहा हूँ कनेक्ट अ न्यू डिवाइस, और अब ये मेरे को ऑप्शंस दे रहा है कि हम अपने मोबाइल फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हैं ये क्यूआर कोड स्कैन करके, और उसके बाद इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में हम अपने फ़ोन पर जो भी हमारे वॉइस सैम्पल्स हैं उनको रिकॉर्ड कर करके अपलोड करेंगे। दूसरा ऑप्शन है कनेक्ट टू योर कंप्यूटर जो हम यूज़ करेंगे, और तीसरा ऑप्शन है कनेक्ट योर डिवाइस और डेवलपमेंट बोर्ड। हम अभी इसको नहीं यूज़ कर रहे हैं क्योंकि इसमें जो हमारा जो Nano 33 BLE Sense board है उसको कनेक्ट करने के स्टेप्स थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हैं और कंप्यूटर या फ़ोन पे अपलोड करना कहीं ज़्यादा आसान है, इसलिए मैं नहीं यूज़ कर रहा हूँ। पर अगर आप अपना आर्डुइनो यहाँ कनेक्ट करना चाहते हो तो आप यहाँ पे सर्च करके ये Arduino Nano 33 BLE Sense और इसके इंस्टॉलेशन डॉक्यूमेंट्स जो हैं इनको आप व्यू कर सकते हो। यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कि आपको अपना बोर्ड कैसे कनेक्ट करना है और फिर अपने बोर्ड से आप किस तरीके से जो साउंड इनपुट है उसको रिकॉर्ड कर सकते हो। अगर आप डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हो तो प्रॉब्ली ये ज़्यादा एक्यूरेट होगा क्योंकि फिर जो, अ, साउंड के सैम्पल्स हैं वो आपकी डिवाइस पर ही रिकॉर्ड हो रहे होंगे। पर क्योंकि ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है इसलिए मैं यहाँ पर, अ, ये करने के बदले मैं कह रहा हूँ कनेक्ट न्यू डिवाइस और मैं कह रहा हूँ कनेक्ट टू योर कंप्यूटर।
ये जो अब नई विंडो खुली है, यहाँ पे हमारे पास तीन ऑप्शंस हैं, कलेक्ट इमेजेस, ऑडियो या मोशन। तो मैं यहाँ कह रहा हूँ कलेक्ट ऑडियो सैम्पल्स। फिर मैं अपने लैपटॉप के माइक्रोफोन की एक्सेस दे रहा हूँ। तो अब हम तैयार हैं रिकॉर्ड करने के लिए। तो मैं यहाँ पे जो हमारा पहला लेबल है वो है स्टॉप और लेंथ है दस सेकेंड की और स्प्लिट ऑटोमेटिकली, ये सब मैं डिफ़ॉल्ट छोड़ रहा हूँ। और स्टार्ट रिकॉर्डिंग करके मैं बार बार ये वर्ड बोलूँगा stop, different volume different pitch के साथ, ताकि कंप्यूटर के पास डिफरेंट सैम्पल्स हों जिस पे कि हमारा मशीन लर्निंग मॉडल जो है वो ट्रेन होगा।
Stop, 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 stop.
तो ये अब 10 सेकंड का जो ये पहला साउंड सैंपल था ये रिकॉर्ड हो गया है। और अगर मैं वापस अपने प्रोजेक्ट पेज पे जा रहा हूँ तो वो कह रहा है कि यहाँ पर अगर मैं डेटा एक्विजिशन पे जा रहा हूँ तो डेटा एक्विजिशन पे हमारा ये फर्स्ट सैंपल जो है ये स्टॉप का ये रिकॉर्ड हो चुका है। और अगर मैं इसको यहाँ पे सिलेक्ट करके टेस्ट करूँगा तो ये बता देगा कि क्या चीज़ जो है वो रिकॉर्ड हुई है।
Stop, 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 stop.
तो ये ठीक साउंड कर रहा है। तो इसी तरीके से हमारे को और सैम्पल्स इकट्ठे करने हैं, पर हमारे को काफ़ी सैम्पल्स इकट्ठे करने हैं to build an accurate machine learning model. तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो कि जब मैंने ये 10 बार स्टॉप बोल के रिकॉर्ड किया है तो ये जो मेरा फर्स्ट सैम्पल है, मैं यहाँ पे ये तीन डॉट्स को क्लिक करके यहाँ कह रहा हूँ स्प्लिट सैम्पल। यहाँ पर अब ये मेरे पास विजुअल रिप्रेजेंटेशन है कि जो सैम्पल्स रिकॉर्ड हुए हैं वो ये सारे सैम्पल हैं। तो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि स्प्लिट द सैम्पल्स. तो जो हमने एक दस सेकेंड का क्लिप रिकॉर्ड किया था उससे अब हमारे को दस जो सैम्पल साउंड्स हैं स्टॉप के लिए वो मिल गई हैं। तो हम अब यही प्रोसेस रिपीट करेंगे स्टॉप के लिए जब तक हमारे पास अराउंड वन मिनट का डेटा फॉर स्टॉप नहीं हो जाता। फिर हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे वन मिनट का डेटा रिकॉर्ड करने के लिए फॉर गो और वन मिनट का डेटा रिकॉर्ड करने के लिए फॉर साइलेंस। तो मैं वापस जो ऑडियो रिकॉर्डिंग की विंडो है वहाँ जाके अब let's say कि हम स्टॉप के बाद अब गो लेबल को ट्रेन करना चाहते हैं, तो हमने गो ये लेबल चेंज किया, सेट द लेबल, बाकी डिफ़ॉल्ट छोड़ दिया, and again start recording. Go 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 go. तो ये 10 सेकंड का हमने गो का सैंपल रिकॉर्ड किया जो कि हमारी Training कैटेगरी में अब यहाँ आ गया है। तो यहाँ पर ये अब जो टॉप लेबल है ये गो का है 10 सेकंड, एंड अगेन तीन डॉट क्लिक करके स्प्लिट सैंपल करेंगे और ये जो विंडो है ये अगर फॉर एग्जांपल एक्यूरेटली नहीं सैंपल के ऊपर है तो आप इसको मूव अराउंड कर सकते हो, इसकी जो लेंथ है उसको छोटा या बड़ा भी कर सकते हो। और आप अगर कोई सैंपल मिस हो गया है तो उसको आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ कह रहा हूँ ऐड अ सेगमेंट और फिर यहाँ क्लिक करके इस सेगमेंट को ठीक से सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो अब हमारे ये सैम्पल्स हैं, हम एक दस सेकेंड के सैम्पल्स हैं, हमने कई सारे सैम्पल्स यहाँ क्रिएट कर लिए हैं। तो मैं इनको स्प्लिट कर रहा हूँ। तो हमारे पास अब ये नेक्स्ट जो हमारा कीवर्ड था गो, उसके भी ये सारे सैम्पल्स जो हैं ये इकट्ठे हो गए हैं। आप ऐसा भी कर सकते हो कि लेबल करके जब आप ये लेंथ है इसको आप बढ़ा दो और एक बार में बहुत सारा रिकॉर्ड करके फिर उसको स्प्लिट कर दो। स्टॉप स्टॉप स्टॉप। तो यहाँ पर ये स्टॉप जो है ये ट्वेंटी सेकेंड्स का रिकॉर्ड हुआ है और मैं यहाँ जाके कह रहा हूँ स्प्लिट सैम्पल। तो एक ही बार में मुझे बहुत सारे सैंपल मिल गए हैं और अगर यहाँ पे मुझे कोई एक नया सेगमेंट ऐड करना है तो मैं एक और नया सेगमेंट ऐड करके अब मैं इसको स्प्लिट कर रहा हूँ। तो ये प्रॉब्ली ईजियर वे है सैम्पल्स रिकॉर्ड करने का। यहाँ पर अब अगर हम यहाँ पे देखें, हमारे को अपनी डेटा के बारे में इंफॉर्मेशन मिल रही है, तो जो डेटा कलेक्टेड है वो स्टॉप का हमारे पास 56 सेकेंड्स का डेटा है, गो का 46 सेकेंड्स का डेटा है और साइलेंस का 31 सेकेंड्स का डेटा है। तो ये मैं अप्रॉक्सीमेटली अगर यहाँ पे 20 सेकंड का डेटा साइलेंस का और ऐड कर रहा करूँगा और मे बी 10 सेकंड का गो का ऐड करूँगा तो हमारा जो सैम्पल साइज़ है वो काइंड ऑफ इक्वल हो जाएगा। तो अब मेरे पास अराउंड थ्री मिनट सिक्सटीन सेकेंड्स का डेटा है और तीनों जो हमारे वर्ड्स हैं स्टॉप, गो और साइलेंस, इनका अप्रॉक्सीमेटली वन मिनट ईच का डेटा है। फिर नेक्स्ट स्टेप पर ये हमारे को ट्रेन और टेस्ट का स्प्लिट बता रहा है। तो जब हम मशीन लर्निंग मॉडल्स बनाते हैं, हम जो हम डेटा अपलोड करते हैं उसका अप्रॉक्सीमेटली 80% मॉडल को ट्रेन करने के लिए यूज़ करते हैं एंड अप्रॉक्सीमेटली टेन ट्वेंटी परसेंट हम सेव करते हैं जो कि हम बाद में टेस्ट करने के लिए यूज़ करेंगे। तो जब हम ये स्प्लिट कर देते हैं तो जो हमारा ये ट्वेंटी परसेंट अलग डेटा होता है ये Training के दौरान यूज़ नहीं हुआ होता, यानी मॉडल ने उसको नहीं देखा होता। इसलिए जब हम टेस्ट करते हैं हमारे को थोड़ी सी श्योरिटी होती है कि हम टेस्ट उस डेटा पे कर रहे हैं मॉडल को जो मॉडल ने ट्रेन होते वक्त नहीं देखा था। तो यहाँ पर ये हमारे को एक वार्निंग दे रहा है कि जो हमारा गो हमारा जो गो है वो तो ठीक है, अराउंड एट्टी ट्वेंटी की स्प्लिट है, पर साइलेंस और स्टॉप की स्प्लिट जो है वो नहीं है, हंड्रेड परसेंट डेटा Testing में यूज़ हो रहा है। तो मैं इसको डिसमिस कर रहा हूँ। फिर मैं यहाँ डैशबोर्ड में जा रहा हूँ और डैशबोर्ड में हमारा ये गो स्टॉप मॉडल है और मैं यहाँ स्क्रॉल डाउन करके यहाँ कह रहा हूँ परफॉर्म ट्रेन टेस्ट स्प्लिट और वो कह रहा है कि टू द स्प्लिट, मैं कह रहा हूँ येस, और फिर मैं यहाँ ये टाइप कर रहा हूँ परफॉर्म स्प्लिट।
तो अब ये जो हमारा डेटा है, अब अगर मैं वापस डेटा एक्विजिशन पे जाऊँ तो ये अब हमारे को वार्निंग नहीं दे रहा है, अप्रॉक्सीमेटली वो कह रहा है 78-22% जो डेटा है वो हमारा टेस्ट और ट्रेन में स्प्लिट हो गया है। तो ये जो अब हमारी स्टेप स्टेज थी डेटा कलेक्शन और उसको प्रॉपरली स्प्लिट करने की, वो पूरी हो गई है। अब नेक्स्ट स्टेप पर हमारे को मॉडल क्रिएशन शुरू करना है। Keyword spotting machine learning model में कैसे मॉडल को ट्रेन करते हैं, टेस्ट करते हैं, फिर आर्डुइनो में डिप्लॉय करते हैं और फिर आर्डुइनो में एलईडीज़ कनेक्ट करके उन एलईडीज़ को कैसे वॉइस कमांड से ऑपरेट करते हैं, ये सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो में।